बयालीस एमएलडी फिल्टर प्लांट पानी टंकी से पानी सप्लाई प्रारंभ, जिससे पटरी पार क्षेत्र के लोग होंगे लाभान्वित।
नगर निगम दुर्ग सीमा क्षेत्र में स्थित 24 एमएलडी फिल्टर प्लांट में पुरानी टंकी जो काफी जर्जर हो चुकी थी, जिससे काफी मात्रा में पानी व्यर्थ ही बह जाता था, जिसके कारण आसपास के वार्डों में एवं पटरी पार क्षेत्र में पानी की समस्या आए दिन बनी रहती थी। इस समस्या के समाधान के लिए 24 एमएलडी टंकी के बाजू में अमृत मिशन के तहत नई पानी टंकी का निर्माण कार्य किया गया है, जिसे जोड़कर चालू किया गया है, जिससे काफी मात्रा में पानी की बचत हो रही है। इस बचत पानी को पटरी के पार की टंकियों में भरा जाना है ताकि उस क्षेत्र की पानी की समस्या का निदान हो सके। इसी कड़ी में महापौर धीरज बाकलीवाल एवं निगम आयुक्त हरीश मंडावी के निर्देश पर जल प्रदाय के अधिकारी कर्मचारी निरंतर कार्य कर रहे हैं। वहीं इस टंकी के चालू करने से कसारीडीह के कुछ क्षेत्र एवं फोकटपारा गुरु घासीदास वार्ड के कुछ क्षेत्र में पानी की समस्या का निदान हो पाएगा। अमृत मिशन फेज वन पूर्णता की ओर है, कार्य तेजी से जारी भी है, जिसके तहत शहर की पूरी आबादी को पेयजल संकट से निजात दिलाने लगातार नई पानी टंकियों से टेस्टिंग कर पानी भरकर पानी सप्लाई प्रारंभ कर दी गई है। ग्रैंड एशियन न्यूज के लिए दुर्ग से Naseem Faruki की रिपोर्ट।